Welcome all, in this video we will start our next unit which is artificial neural network. तो यहाँ पे देखें Artificial Neural Network ये क्या है, हमारे biological neural network की तरह काम करता है। मतलब हमारा जो ह्यूमन ब्रेन है उसे ही यहाँ पे क्या किया गया है, Artificial Neural Network में मिमिक किया गया है, उसे ही रिप्लिकेट करने की कोशिश की गई है। सिंपली आपके Artificial Neural Network में क्या होता है, द आर्टिफिशियल न्यूरॉन्स, इसे हम परसेप्ट्रॉन्स भी कहते हैं, are inspired by biological neurons where you can consider artificial neurons as a mathematical model. हम इसे कुछ मैथमेटिकल मॉडल कुछ हम कह सकते हैं जो हम क्या करते हैं इसमें यूज़ करते हैं, या सिंपली हम कुछ इनपुट लेते हैं उस पर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं और बाद में आपका आउटपुट क्या होता है, सिंपली जनरेट होता है। कैसे मैं आपको example के थ्रू आगे बताता हूँ। तो यहाँ पे समझ लीजिए कि जनरली आपके Artificial Neural Network में क्या होता है। तो आपको ये पता होगा कि हमारे ब्रेन में स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल यूनिट क्या होता है, न्यूरॉन होता है हमारे ब्रेन का। और आपको पता होगा कि यहाँ पे hundreds of billions of neurons क्या होते हैं हमारे ब्रेन में होते हैं, एक एडल्ट एक एडल्ट मेल में। तो यहाँ पे ये न्यूरॉन्स क्या काम करते हैं, ये एक पूरा नेटवर्क होता है, ठीक है, ये एक नेटवर्क होता है, ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे सेंसरी जो ऑर्गन होते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारा स्किन हो गई, या फिर स्मेल हो गया, या फिर हमारा टेस्ट हो गया, या फिर ईयर्स हो गए, हमारे नोज़ हो गया, जो भी है हमारे जितने भी सेंसरी ऑर्गन है सभी सेंस करने के बाद ये क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन को पास ऑन करते हैं। और ये किस में पास ऑन होती है आपके in the form of neurons. क्या होते हैं, एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन को क्या करता है, इंफॉर्मेशन पास ऑन करता है। और यहाँ पे मल्टीपल ऑर्गन्स के जरिए multiple information at a time भी प्रोसेस हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो अगर हमने पानी उबाला है, सपोज वाटर हमने बॉईल किया है, तो यहाँ पे अगर हमने वाटर में अगर हमारा हैंड डिप किया, तो यहाँ पे अगर कुछ थ्रेशोल्ड के अगर नीचे अगर वाटर बॉईल हुआ होगा, मतलब थोड़ा ही गर्म हुआ होगा, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सेंस कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमारी आंखें भी देख सकती है कि क्या हुआ है, यहाँ पे हमने वाटर में हाथ डाला है, लेकिन यहाँ पे क्या है, हम उसे सह सकते हैं। लेकिन अगर कुछ थ्रेशोल्ड के आगे अगर वो वैल्यू गई, मतलब अगर वाटर ज़्यादा गर्म होगा, तो हमारे ब्रेन्स को क्या होता है, यहाँ पे एक आउटपुट जनरेट होता है, मतलब हमारे ब्रेन्स को यहाँ पे एक सिग्नल जाता है कि जल्दी से क्या कीजिए, हाथ यहाँ पे निकाल लीजिए। तो यहाँ पे हमने जो एक्शन ली उस पर, मतलब जो भी हमने इनपुट दिया हमारे ब्रेन को, किसके थ्रू दिया, हमारे स्किन के थ्रू दिया, सेंस करके। तो यहाँ पे हमारे जो सेंसरी ऑर्गन है जिसे हम स्किन कह सकते हैं, तो यहाँ पे टच के थ्रू हमने क्या किया, वहाँ पे यहाँ पे हीट हमने सेंस की। यहाँ पे आंखों ने भी क्या किया, यहाँ पे इनपुट लिया कि हमने वाटर को क्या किया है, यहाँ पे सिंपली टच किया है। तो यहाँ पे दो ऑर्गन्स के जरिए या दो सेंसरी ऑर्गन्स के जरिए हमारे ब्रेन को क्या हो रही है, इंफॉर्मेशन पास ऑन हो रही है। And depending on that information our brain क्या करता है, प्रोसेस करता है। कुछ थ्रेशोल्ड के अगर आगे अगर बॉयल हुआ होगा आपका पानी, तो यहाँ पे हम सिंपली क्या कर लेंगे, हाथ यहाँ पे खींच लेंगे, और यहाँ पे सिंपली आपका क्या होगा, ब्रेन आपका ये सिग्नल क्या करेगा, सिंपली प्रोसेस करेगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? ये न्यूरॉन्स के थ्रू होता है और हर एक न्यू हर एक ऑर्गन का क्या होता है, हमारा एक इनपुट होता है। तो यहाँ पे एन नंबर ऑफ इनपुट हो सकते हैं एन नंबर ऑफ ऑर्गन्स के लिए। हमारा अगर यहाँ पे आइज़ का ऑर्गन है तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे तो यहाँ पे मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स क्या होते हैं, यहाँ पे सिंपली बैकग्राउंड में वर्क होते हैं आपके एक एक ऑर्गन का इंफॉर्मेशन पास ऑन करने के लिए या प्रोसेस करने के लिए। ठीक है, मैं सिंपली यहाँ पे बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हमने इनपुट लिया, क्या इनपुट लिया हमने, सिंपली वही example ले लीजिए, बॉयल वाटर में हमने सिंपली हाथ हैंड्स पुट किए, तो पुट करने के बाद यहाँ पे क्या होगा, सिंपली इनपुट जाएगा। तो ये इनपुट किसके साथ जाएगा, आपके वेट के साथ जाएगा। तो ये वेट क्या होता है, कुछ इन्फॉर्मेशन होगी उस इनपुट की। तो ये इनपुट की इन्फॉर्मेशन क्या होगी, उस वेट के साथ जाएगी। तो यहाँ पे आपका सिंपली आइज़ की इन्फॉर्मेशन अलग होगी, आइज़ की इन्फॉर्मेशन अलग होगी, यहाँ पे सिंपली आपके स्मेल की इन्फॉर्मेशन अलग होगी, यहाँ पे टच सेंसरी ऑर्गन्स की इन्फॉर्मेशन अलग होगी। तो यहाँ पे समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन क्या होगी आपके पास ऑन होगी अगले फंक्शन को। तो यहाँ पे क्या होता है, समेशन होता है। समेशन मतलब क्या होगा, ये मैं Artificial Neural Network में बता रहा हूँ आपको। तो ANN में क्या होता है, तो यहाँ पे सिंपली आप क्या समेशन, समेशन मतलब क्या है, ये क्या प्रोसेस करता है, इन सभी का सम क्या करता है, कैलकुलेट करता है। समेशन क्या करता है, आपका वेटेड सम क्या करता है, कैलकुलेट करता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्या होगा आपका X one into W one plus X two into W two plus dot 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 up to X N into W N. तो ये क्या होगा आपका समेशन यहाँ पे परफॉर्म होगा और ये इंफॉर्मेशन आपकी क्या होगी, आगे पास ऑन होगी आपके फंक्शन को। अब ये फंक्शन कौन सा फंक्शन होता है आपका, एक्टिवेशन फंक्शन होता है। ये क्या होता है सिंपली आपका एक्टिवेशन फंक्शन। अब ये एक्टिवेशन फंक्शन क्या होता है, किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, आपका आउटपुट जनरेट करने के लिए, डिपेंडिंग अपॉन इनपुट। ये क्या करता है, आपका आउटपुट जनरेट करता है। फॉर एग्जाम्पल हमने बॉयल वाटर में अगर हैंड पुट किया है तो यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन देगा, वो क्या आउटपुट देगा कि आपका थ्रेशोल्ड के आगे है, पानी आपका ज़्यादा गर्म है तो हाथ क्या कर लीजिए, निकाल लीजिए। तो ये इन्फॉर्मेशन कौन जनरेट करेगा, आपका फंक्शन। तो यहाँ पे एक्टिवेशन फंक्शन है, ये हम डिटेल में देखेंगे आगे, इसमें बहुत सारे टाइप आते हैं एक्टिवेशन फंक्शन के। तो ये सिंपली मैं आपको example के थ्रू सिंपली यहाँ पे बता रहा हूँ। तो यहाँ पे ये दोनों मिलके क्या करेंगे, आपका फाइनल आउटपुट क्या होगा यहाँ पे जनरेट होगा। इन दोनों के थ्रू इन्फॉर्मेशन आपकी पास ऑन होगी, इनपुट आपका पास ऑन होगा और यहाँ पे आउटपुट जनरेट होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। अगर यहाँ पे इनपुट होगा, कुछ स्मेल का अगर इनपुट होगा, स्मोक वगैरह होगा, तो हम आंखों से भी देख सकते हैं और यहाँ पे स्मेल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, अलग प्रोसेसिंग होगी और आउटपुट क्या होगा यहाँ पे कि उस एरिया से क्या कर लीजिए, जल्दी से जल्दी इवैक्यूएट कर लीजिए। तो यहाँ पे डिपेंड्स अपॉन इनपुट आपका आउटपुट क्या हो सकता है, वेरी हो सकता है। ठीक है, मतलब होता ही है वेरी।
ठीक है, तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ सेंसरी ऑर्गन्स क्या करते हैं, कंबाइनली वर्क करते हैं और आपका फाइनल आउटपुट यहाँ पे क्या होता है, सिंपली जनरेट होता है। तो ये सिंपल आपका वर्किंग है, ये हम डिटेल में आगे देखेंगे। सिंपली आपको इतना पता होना चाहिए कि एक्स वन, एक्स टू और एक्स एन ये क्या है, सिंपली इनपुट है। यहाँ पे उनका पर्टिकुलर वेट होगा, मतलब हर इनपुट का खुद का कुछ क्या होगी, वैल्यू होगी, खुद की कुछ वैल्यू होगी जो वो क्या करेगा, कैरी करेगा और किसे देगा, आपके समेशन को देगा। समेशन मतलब क्या है, सिंपली यहाँ पे आप कंसिडर कर सकते हैं सम ऑफ वेट, वेट का क्या है, सिंपली सम है। तो ये फंक्शन क्या होगा, सिंपली यहाँ पे परफॉर्म होगा। उसके बाद ये किसे दिया जाएगा, आपके एक्टिवेशन फंक्शन को। एक्टिवेशन फंक्शन क्या करेगा, कुछ आउटपुट यहाँ पे क्या करेगा, जनरेट करेगा, depends on our input. Input के अनुसार यहाँ पे क्या करेगा, आउटपुट जनरेट करेगा। अब यहाँ पे बहुत सारे एक्टिवेशन फंक्शन आते हैं आपके, सिग्मॉइड वगैरह आता है, तो वो हम आगे देखेंगे। और यहाँ पे सिंपली आपका वाई आउटपुट क्या होगा, जनरेट होगा। वाई मतलब क्या है यहाँ पे कि आप क्या कर लीजिए, पर्टिकुलर एक्शन यहाँ पे ले लीजिए, तो ये आउटपुट ही क्या है आपका जनरेट हुआ हुआ, मतलब आपको पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करनी है। तो ये क्या है आपका Artificial Neural Network यहाँ पे काम करता है। ठीक है, तो यहाँ पे बायोलॉजिकल भी देख लेते हैं हम कि ये कैसे काम करता है। मतलब बायोलॉजिकल में कुछ टर्म्स है, ये आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे diagram मैंने ड्रॉ की है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे पार्ट है आपका सेल। तो सेल में देखिए सेल बॉडी, सोमा क्या होता है, यहाँ पे सेल बॉडी होती है, सेल बॉडी। तो यहाँ पे एक आपका सेल बॉडी है, तो यहाँ पे उसमें क्या होता है, अंदर आपके न्यूक्लियस होता है। तो न्यूक्लियस है यहाँ पे, ये हम किसका देख रहे हैं, Neural Network, मतलब आपके न्यूरॉन्स का यहाँ पे diagram देख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, मिडल सेंट्रल में क्या होता है, आपका न्यूक्लियस होता है। ठीक है, न्यूक्लियस के बाहर देखिए यहाँ पे डेंड्राइट्स होते हैं, ये जो स्पाइक की तरह आप देख रहे हैं। उसके बाद देखिए अब इनका काम क्या है, यहाँ पे देखिए सोमा किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आपका, It is the cell body of neurons and it is responsible for processing information they have received from dendrites. अब डेंड्राइट से जो भी इंफॉर्मेशन पास ऑन की जाएगी वो कौन लेगा, आपका सोमा लेगा। तो डेंड्राइट्स क्या करेंगे, they are like branches receiving information from other neurons it is connected to. अब यहाँ पे मैंने बताया था आपको कि एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से क्या होता है, कनेक्टेड होता है। तो एक न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन पास ऑन होकर आपकी दूसरे न्यूरॉन को जाती है, क्योंकि हमारे ब्रेन्स में बिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स होते हैं जो साइमल्टेनियसली हम कह सकते हैं या कंबाइनली क्या करते हैं, वर्क करते हैं। ठीक है, डिपेंड्स अपॉन इनपुट। तो यहाँ पे आपका डेंड्राइट्स क्या है, ये ब्रांचेस की तरह है, आपके ट्री ब्रांचेस की तरह है, जो इन्फॉर्मेशन क्या करते हैं, लेते हैं और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन को क्या करते हैं, सिंपली पास ऑन करते हैं। ठीक है, डेंड्राइट्स आपके क्या होते हैं, सिंपली न्यूरॉन से कनेक्टेड होते हैं। नेक्स्ट देखिए, सोमा हमने देख लिया, सेल बॉडी होती है जो किस लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के लिए। मतलब जो भी इनपुट आपने दिया है तो वो इनपुट आपका मीनिंगफुल इनपुट है क्या नहीं, मतलब ये सिंपली आप प्रोसेस करने के लिए कि हमने टच किया है तो टच इन्फॉर्मेशन क्या होगी, पास ऑन होगी, हमने स्मेल किया तो स्मेल इन्फॉर्मेशन क्या होगी, पास ऑन होगी। इसका example भी मैं देता हूँ Artificial Neural Network में। सपोज हमने गूगल असिस्टेंट अगर देखा तो गूगल असिस्टेंट क्या करता है, यहाँ पे सपोज हमने गूगल असिस्टेंट आपका ANN नेटवर्क यानी Artificial Neural Network यहाँ पे यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल हमने अगर सर्च किया गूगल असिस्टेंट पे, सिंपली हमने डेट अगर बोला, उसे बोला सिर्फ डेट, तो डेट यहाँ पे क्या होगा, वो सिंपली आपको आज की डेट मतलब टुडेज डेट आपको दिखा देगा। तो अगर हमने गूगल लॉगिन अगर किया होगा तो यहाँ पे सिंपली अगर हमने टाइम सर्च किया तो यहाँ पे क्या होगा, आपको करंट टाइम दिखा देगा, अभी का टाइम। और यहाँ पे आपको लोकेशन के हिसाब से यहाँ पे टाइम दिखा देगा, क्योंकि लोकेशन के हिसाब से टाइम चेंज होता है, आपको पता होगा। तो यहाँ पे देखिए आपका गूगल असिस्टेंट यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही कीवर्ड के साथ यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, वो भी आपका मीनिंगफुल। तो यहाँ पे क्या होता है, आपका Artificial Neural Network पहले क्या करता है, इनपुट लेता है आपका। इनपुट लेने के बाद वो क्या करेगा, यहाँ पे कुछ एल्गोरिदम परफॉर्म होगा। एल्गोरिदम परफॉर्म होने के बाद यहाँ पे कुछ डेटा यहाँ पे आपको जनरेट होगा। जनरेट होगा मतलब कुछ मीनिंग यहाँ पे जनरेट होगा। लेकिन यहाँ पे आपका न्यूरल नेटवर्क क्या करता है, न्यूरल नेटवर्क आपका ये डेटा आपका कैसे होगा, सपोज हमने सिंपल अगर इनपुट लिया होता टाइम और यहाँ पे अगर दिया होता एल्गोरिदम को, तो यहाँ पे वो डेफिनेशन दे देता टाइम की। टाइम मतलब क्या है, स्मॉलेस्ट मेजरिंग यूनिट या जो भी है उसका डेफिनेशन क्या हुआ होगा यहाँ पे दिया होता। लेकिन यहाँ पे हमने गूगल असिस्टेंट को दिया है, वो क्या करता है, आपका न्यूरल नेटवर्क यूज़ करता है। तो यहाँ पे वो क्या करता है, आपका लर्न करता है। लर्न करने के बाद यहाँ पे क्या करता है, इम्प्रूव करता है खुद को, और इम्प्रूव करके यहाँ पे क्या करता है, सिंपली आउटपुट प्रोवाइड करता है। टाइम का मतलब उसने क्या निकाला, टाइम का मतलब क्योंकि हमें टाइम नहीं चाहिए, डेफिनेशन नहीं चाहिए, हमें अभी टाइम कितना हुआ है ये हमें चाहिए। तो इस वजह से यहाँ पे न्यूरल नेटवर्क क्या करता है, पैटर्न रिकॉग्नाइज करता है और यहाँ पे ऐसे काम करता है, कैसे इंटेलिजेंटली वर्क करता है। ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पे मैं सेकंड example दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने इंट्रोडक्शन चैप्टर में भी ये example दिया था। सपोज हमने पैटर्न रिकॉग्नाइज कैसे करता है आपका Artificial Neural Network. सपोज एक कीवर्ड है आपका जो ओरिजिनल आपका ऐसा है, लेकिन हमने अगर अलग-अलग कीवर्ड अगर दे दिए फिर भी वो क्या करेगा, आपका हैंड राइटिंग रिकॉग्निशन सिस्टम, तो आपका Artificial Neural Network यहाँ पे काम कर रहा है किस लिए, आपके हैंड राइटिंग रिकॉग्निशन सिस्टम के लिए। तो फिर भी आपका जो सिंपली जो ओरिजिनल आउटपुट है वही क्या होगा यहाँ पे जनरेट होगा। अब हमारे ह्यूमन ब्रेन को पता है कि ये भी क्या है आपका एक ही कैरेक्टर है, ये भी वही कैरेक्टर है और ये भी क्या है आपका वही कैरेक्टर है। लेकिन आपके Artificial Neural Network में हम क्या करते हैं, हमारे ब्रेन को ही मिमिक करते हैं। इस वजह से तीनों इनपुट का कैरेक्टर क्या है आपका अल्फ़ाबेट जो है वही है। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे Artificial Neural Network सिंपली क्या करता है, पैटर्न यहाँ पे रिकॉग्नाइज करता है। ठीक है, यहाँ पे पैटर्न आपका 100% करेक्ट भी नहीं हो फिर भी यहाँ पे आउटपुट क्या हो रहा है, यहाँ पे जनरेट हो रहा है और एक्यूरेट आउटपुट जनरेट हो रहा है। अगर हमने सिर्फ यहाँ पे बिना Artificial Neural Network के अगर हमने यूज़ किया होता तो यहाँ पे हमें सिर्फ 40% एक्यूरेसी मैक्सिमम आपको मिलती या सिंपली 50 के अंदर ही होती। लेकिन यहाँ पे इस वजह से हमें क्या मिल रहा है, 95 अबो या 95 हम कह सकते हैं एक्यूरेसी यहाँ पे हमने अचीव की है। या सिंपली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि वहाँ पे करेक्ट अल्फ़ाबेट कौन सा है उसने 100% यहाँ पे रिकॉग्नाइज कर लिया है। तो यहाँ पे क्या है, सिंपली आपका रिजल्ट की एक्यूरेसी या प्रिसीजन हम जिसे कहते हैं वो भी यहाँ पे क्या है, सिंपली ज़्यादा है। ठीक है, तो समझ में आ रहा है। नेक्स्ट कंसेप्ट है हमारे एक्सॉन। तो एक्सॉन क्या है, it is just like a cable through which neuron sends the information. तो यहाँ पे देखिए आपका जो भी आउटपुट जनरेट होगा आपके मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन के द्वारा, न्यूरल नेटवर्क के द्वारा, तो वहाँ पे वो कहाँ पे सेंड किया जाता है, आपके एक्सॉन्स के थ्रू आपके आगे सेंड किया जाता है। सिनेप्सिस के जरिए हम नेक्स्ट क्या करते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट न्यूरॉन्स के लिए न्यूरॉन्स को क्या करते हैं, यहाँ पे सिंपली इंफॉर्मेशन पास ऑन करते हैं। तो ये सिनेप्सिस क्या करेगा, आपके नेक्स्ट नेक्स्ट न्यूरॉन को क्या करेगा, इंफॉर्मेशन पास ऑन करेगा। तो एक्सॉन क्या है, सिंपली एक पाथवे हम कह सकते हैं इंफॉर्मेशन पास ऑन के लिए। या सिंपली आपका आउटपुट क्या होगा, यहाँ पे जो भी जनरेट होगा प्रोसेसिंग होने के बाद, आपके सोमा के द्वारा प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पे सिंपली क्या होगा, आगे पास ऑन किया जाएगा। तो ये सिंपली क्या होता है, आपका इन्फॉर्मेशन पास ऑन करता है, सेंड दी इन्फॉर्मेशन या सेंड दी आउटपुट हम ऐसे कह सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखिए सिनेप्सिस क्या है, synapsis the connection point between axon and other neuron dendrites. तो यहाँ पे देखिए ये क्या है आपका एक्सॉन और न्यूरॉन डेंड्राइट्स का कनेक्शन है, मतलब ये सिंपली क्या है, इंटरमीडिएटर है, दोनों को जोड़ने का काम करता है। तो यहाँ पे न्यूरॉन आया, तो न्यूरॉन आने के बाद यहाँ पे देखिए ये न्यूरॉन के diagram में आपको क्या दिख रहे हैं, डेंड्राइट्स दिख रहे हैं। तो इस डेंड्राइट को भी हम यहाँ पे कंसीडर करेंगे और यहाँ पे क्या करेगा, ये उसे कनेक्ट करेगा। समझ में आ रहा है, सिनेप्सिस क्या कर रहा है, आपके एक्सॉन को आपके नेक्स्ट न्यूरॉन के डेंड्राइट से कनेक्ट कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे न्यूरॉन है मतलब क्या है, उसके खुद के डेंड्राइट्स होंगे जो इन्फॉर्मेशन क्या करेंगे, एक्सेप्ट एक्सेप्ट करेंगे। समझ में आ रहा है। डेंड्राइट्स क्या करता है, आपका ब्रांचेस होती है इन्फॉर्मेशन रिसीव करने के लिए। यहाँ पे हमने न्यूरॉन्स यूज़ किए हैं, वो क्या है, आपके डेंड्राइट्स के साथ होंगे। ओके, तो सिंपल कंसेप्ट है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कुछ सेंसरी ऑर्गन हमारे यहाँ पे एज ए इनपुट काम करते हैं और जो किसे इन्फॉर्मेशन देते हैं, खुद के वैल्यू के साथ क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं समेशन को। समेशन क्या करता है, सिंपली सम करता है आपके वेटेड का, वेट का सम करता है और सिंपली आगे इन्फॉर्मेशन पास ऑन करता है आपके एक्टिवेशन फंक्शन को। ये हम आगे देखेंगे एक्टिवेशन फंक्शन में अलग अलग आते हैं, यहाँ पे सिग्मोइड आता है, लीनियर फंक्शन हो सकता है, ठीक है, कुछ अलग ऑपरेशन हो सकते हैं, तो ये हम आगे देखेंगे। और फाइनल आपका आउटपुट जनरेट होता है। अगर थ्रेशोल्ड वैल्यू से अगर कम वैल्यू हो तो आउटपुट अलग जनरेट होगा और ज़्यादा हो तो अलग वैल्यू जनरेट होगी। तो यहाँ पे अगर पानी ज़्यादा गर्म होगा तो यहाँ पे थ्रेशोल्ड के आगे होगा, तो यहाँ पे सिंपली क्या होगा, ब्रेन को आउटपुट क्या जाएगा कि सिंपली आप अपना हाथ क्या कर लीजिए, पुल कर लीजिए। ठीक है, तो ये सिंपल इन्फॉर्मेशन है, सिंपल example के साथ यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल बनाए तो SUBSCRIBE कर दीजिए। Thanks for watching.